चलिए, तो फाइनली आप CS Professional में पहुंच गए, है ना। तो I welcome you all to the CS Professional. And CS Professional means what? The biggest CS professional of India बनने का लास्ट स्टेप। आप जानते हैं अब आप companysecretary बनने बनने पे हैं, बस companysecretary बनने से एक स्टेप पीछे हैं आप। cs executive जैसा टफ एग्जाम आपने क्रैक कर लिया है, ये अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूं, कांग्रेचुलेशन टू you all कि you have cleared CS executive. CS executive मालूम है, cs executive को ही तो पास करना सबसे मुश्किल काम होता है। अगर आपने cs executive पास कर लिया, it means you are almost on the verge of becoming the company secretary, corporate law expert of India, मतलब उससे बड़ा कोई नहीं है। तो I am CS Nitesh Kumar Jaiswal, company secretary and LLB. आज आपके सामने मैं लेके आया हूं CS Professional Guidance Class. अब जब बच्चे एग्जीक्यूटिव से CS Professional में पहुंच जाते हैं तो बच्चों को बहुत सारा कंफ्यूजन होता है CS Professional को लेके। CS Professional में आना एक खुशी की बात तो है, लेकिन उस खुशी में कहीं ना कहीं ग्रहण लगाता है कि CS Professional के बारे में कम नॉलेज होना या पूरी नॉलेज ना होना या गलत नॉलेज होना, ये भी एक बहुत बड़ा दिक्कत रहता है। तो मैंने सोचा कि CS Professional के बच्चों को मैं मदद करूं, इसलिए CS Professional Guidance Class, वो भी ICSI New Syllabus के अनुसार मैं लेके आपके सामने आया हूं। सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा रिगार्डिंग CS Professional. तो let's start with the CS Professional Guidance Class. तो पहले फिर से मैं आपको welcome करता हूं टू the CS Professional, है ना। CS Professional means what? The biggest CS, कहते हैं ना, biggest corporate law expert of India बनने का ये लास्ट स्टेज है। CSEET आपने पास कर लिया, ग्रेजुएशन के रूट से आए होंगे तो ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, फिर cs executive जैसा टफ लेवल को आपने एग्जैक्टली कंप्लीट किया। Now you are in CS Professional. और CS Professional में पहुंचना, मैं बार बार बोल रहा हूं, मुझे बड़ी खुशी हो रही है क्योंकि मैं इस बात को जानता हूं कि CS Professional में पहुंचना अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, है ना। तो जल्दी बताइए, क्या मैं स्टार्ट करूं CS Professional Guidance Class? Each and every detail about the trainings, कि CS Professional में आपको कौन सी ट्रेनिंग करनी है, कौन से ग्रुप है, कौन से सब्जेक्ट्स हैं, सब चीज के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर, है ना। CS Professional, सबसे पहले CS Professional में आपको बताऊं, न्यू प्रोफेशनल के अंदर सब मिला के दो ग्रुप्स हैं। कितने ग्रुप्स हैं एग्जैक्टली? टू ग्रुप्स हैं और सब मिला के सेवन सब्जेक्ट्स हैं। कितने सब्जेक्ट्स हैं? Seven subjects. अब आपको मैं एक एक करके बताना शुरू करता हूं। सबसे पहले ग्रुप वन के बारे में बताता हूं, फिर ग्रुप टू के बारे में बताता हूं आपको। सबसे पहले ग्रुप वन में, अगर आप ग्रुप वन में देखेंगे एग्जैक्टली तो आपके तीन सब्जेक्ट्स हैं। The first is ESG. जो ईएसजी है वो भी एग्जैक्टली लॉ ही है, वो भी एग्जैक्टली क्या है, लॉ है। आपको मैं अच्छी बात बताता हूं प्रोफेशनल के बारे में कि प्रोफेशनल के अंदर क्या होता है ना, सारे के सारे सब्जेक्ट लॉ है लगभग। एक आपका इसमें टैक्स का पार्ट है, जीएसटी का है, लेकिन वो ऑप्शन में है और बहुत सारे बच्चे, मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा बच्चे जीएसटी लेते नहीं है, टैक्स लेते नहीं है। तो ये जो सात के सात सब्जेक्ट जिसके बारे में मैं बताऊंगा ना, I am damn sure कि बच्चा उस सात सब्जेक्ट को जब सेलेक्ट करता है तो उसमें सारे के सारे लॉ ही होते हैं। तो अब एग्जीक्यूटिव पास करना है, इसका मतलब आपका लॉ का बेस बहुत अच्छा है, तो प्रोफेशनल पास करने में आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी, आप वन शॉट में CS Professional निकाल लोगे। तो पहला सब्जेक्ट है ESG and the second subject is drafting. आपको अगर ड्राफ्टिंग के बारे में बताऊं तो ड्राफ्टिंग मैं पढ़ाता हूं, ड्राफ्टिंग सब्जेक्ट मैं ही पढ़ाता हूं, तो ड्राफ्टिंग सब्जेक्ट में आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। एंड the third is, इसको हम बोलते हैं CMDD, compliance management audit and due diligence. अब मैं आपको तीनों के बारे में बताता हूं। देखो ये तीनों क्या है एग्जैक्टली। ग्रुप वन में ये जो तीन सब्जेक्ट मैं बता रहा था अभी तक आपको, वो तीन सब्जेक्ट मैंडेटरी है। एक फोर्थ सब्जेक्ट भी है जो इलेक्टिव है। अब इलेक्टिव का मतलब है इसमें आप सीएसआर ले सकते हैं, आप इसमें इंटरनल एंड फॉरेंसिक ऑडिट ले सकते हैं, इसमें आप आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स ले सकते हैं, आप इसमें एक सब्जेक्ट है artificial intelligence data analytics and cyber security ले सकते हैं। लेकिन बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन होता है, इस बात को लेकर कंफ्यूजन होता है कि सर हमें इलेक्टिव में कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। देखिए ऊपर के जो तीन सब्जेक्ट हैं ईएसजी, ड्राफ्टिंग एंड सीएमडीडी, वो तो मैंडेटरी है, वो तो आपको करना ही है। जो फोर्थ सब्जेक्ट है ना exactly that is elective, and fourth subject में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसमें से ले सकते हैं आईपीआर ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं एग्जैक्टली? आईपीआर। अब सारे बच्चे बोलेंगे सर आईपीआर क्यों? अब मैं आपको बताता हूं, अगर आप New Syllabus से अगर आप New Syllabus से एग्जीक्यूटिव करके आए हैं तो New Syllabus में आपको मालूम है वहां एक सब्जेक्ट है ईसीआईपीएल, और ईसीआईपीएल में 40 मार्क्स का आईपीआर ही है। तो 40 मार्क्स का जो आप आईपीआर पढ़ के आओगे वही 100 मार्क्स का यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका आईपीआर काम आ जाएगा। तो इसमें से देखिए जैसे CSR and social governance subject सारे अच्छे हैं, लेकिन ये कि एक थोड़ा सा बच्चों को कंफर्ट रहता है ऐसे सब्जेक्ट्स में जो उन्होंने एग्जीक्यूटिव में पढ़ा हुआ है। तो एग्जीक्यूटिव में आपने पढ़ा हुआ आईपीआर, जो अभी आईपीएल के नाम से, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज के नाम से है, ग्रुप सेकंड के अंदर ईसीआईपीएल नाम का एक सब्जेक्ट है, economic commercial and intellectual property laws. तो जो आप आईपीएल वहां पढ़ के आते हैं वही यहाँ पे आईपीआर हंड्रेड मार्क्स का है, तो आपको थोड़ा सा कंफर्ट रहेगा। एक बात मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोग मिसगाइड भी करते हैं, वो बोलेंगे देखो ये सब्जेक्ट ले लो, ये सब्जेक्ट ले लो, ये सब्जेक्ट ले लो। देखो सारे सब्जेक्ट अच्छे हैं, इसमें कहीं कोई परेशानी नहीं है, पर मैं थोड़ा सा एग्जाम सेंट्रिक बात करता हूं। आप एक बार companysecretary बन गए तो उसके बाद तो आप सारे सब्जेक्ट पढ़िए ना, इन सारे सब्जेक्ट का मॉड्यूल icsi के वेबसाइट पर होता है, तो किसी को अगर नॉलेज लेना है तो नॉलेज के लिए तो पढ़ ही सकता है। क्या जरूरी है कि भाई नॉलेज लेके icsi का एग्जाम देके icsi से सर्टिफाई हो इस बात को लेके, ऐसा बहुत ज्यादा जरूरी तो नहीं है। मेरा मानना है वो सब्जेक्ट चुनिए जिस सब्जेक्ट को चुनने में आपको थोड़ा सा कंफर्ट रहे और आपका थोड़ा सा बेस रहे। आप एग्जीक्यूटिव पास करके आए हैं, एग्जीक्यूटिव में अगर आप ओल्ड सिलेबस से भी होंगे तो भी आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉस को लेके एक बढ़िया सा बेस बना हुआ है वहां पे। तो ये चार सब्जेक्ट हैं एग्जैक्टली The first is ESG and the second is drafting and the third is CMDD and the fourth I will suggest that IPR, कि आपको आईपीआर लेना चाहिए। तो ये चार सब्जेक्ट हो गए ग्रुप वन में। अब आइए ग्रुप टू की बात करते हैं। ग्रुप टू में एग्जैक्टली तीन सब्जेक्ट है, उसमें से दो मैंडेटरी है और एक जो है इलेक्टिव है फिर से। आइए पहले जो मैंडेटरी है वो बात करता हूं। Strategic management and corporate finance एक सब्जेक्ट है। इसमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट अगर आप ओल्ड सिलेबस से है, CS executive में अगर ओल्ड सिलेबस आपने किया था तो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट जो CS executive में पढ़ा ऑलमोस्ट लगभग वही है। एंड सेकेंड is CRVI, ये जो सब्जेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, CRVI corporate restructuring valuation and insolvency. इस सब्जेक्ट पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है और ये कहा जाता है CS Professional का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। जैसे ऐसे तो एग्जीक्यूटिव में आपने देखा होगा बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, लेकिन company law and security law इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है। तो ऐसी सीआरवीआई का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है आपका। अब मैं बताता हूं सीआरवीआई में एग्जैक्टली होना क्या है, सीआरवीआई के अंदर होना क्या है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए सीआरवीआई के अंदर क्या है एग्जैक्टली, आपने मर्जर के बारे में सुना होगा, मर्जर, अमलगमेशन, टेक ओवर, ये सारी चीजें हैं कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग के अंदर। एंड वैल्यूएशन का एक छोटा सा पार्ट है। इंसॉल्वेंसी, अगर आप CS executive ओल्ड सिलेबस से हो तो आपको याद होगा एसबीईसी में आपका वहां पे एक आईबीसी का एक चैप्टर होता था जिसके अंदर मैं चार पांच चैप्टर पढ़ाता हूं, वही आईबीसी यहां पर आ गया है। क्योंकि New Syllabus में इन्होंने एग्जीक्यूटिव से आईबीसी हटा के सीधा CS Professional में ही सिर्फ रखा है। तो आईबीसी आप यहाँ पहली बार पढ़ेंगे अगर आप New Syllabus से आए हैं तो। अगर आप ओल्ड सिलेबस से आए तो आईबीसी आप ऑलरेडी एक आईबीसी का अच्छा इंट्रो लेके आए हुए हैं, यहाँ डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर सीआर, वैल्यूएशन एंड इंसॉल्वेंसी, ये जो सब्जेक्ट है, this subject is as good as जैसे एग्जीक्यूटिव फर्स्ट में आपका कंपनी लॉ होता था, एग्जीक्यूटिव सेकंड में आपका सिक्योरिटी लॉ होता था, लगभग उतना ही इंपॉर्टेंस ये रखता है। क्लियर है जी? तो इस बात का ध्यान रखना, ये जो सीआर सब्जेक्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और चलो आपको थोड़ा इलेक्टिव का गाइडेंस कर देता हूं। अगर आप इलेक्टिव में देखेंगे तो एक आर्बिट्रेशन है, दूसरा ये GST and corporate tax planning है, लेबर लॉ एंड प्रैक्टिस है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस है, एंड इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी है। अब आपको तो पता चल ही गया होगा किस सब्जेक्ट का मैं नाम लेने वाला हूं, तो मैं आपको बता देता हूं कि इसमें से जो सब्जेक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको लेना चाहिए तो that is IBC, that is insolvency and bankruptcy लेना चाहिए। अब देखो आईबीसी का कितना फायदा होगा। अगर आप CS executive ओल्ड सिलेबस से हो तो एसबीसी में आईबीसी पढ़ा, फिर आप यहाँ ये देखिए आप सीआर के अंदर भी क्या पढ़ने वाले हैं एग्जैक्टली आप आईबीसी पढ़ने वाले हैं। तो आप बताओ इतने जगह आईबीसी पढ़ के आ रहे हो तो मेरा मानना है ये सब्जेक्ट सबसे ज्यादा आपको कंफर्ट देगा। फिर वही बात मैं बोलना चाहूंगा, सारे सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, सारे सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग है, पर examination point of view is very important. Examination point of view भी देखना बहुत जरूरी है। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे तो आपका मेरा मानना आईबीसी में आपका काफी कंफर्ट रहेगा और आपको दिक्कत नहीं आएगी।
तो चलिए मैं सारे सब्जेक्ट का एक बार गाइडेंस आपके सामने कर देता हूं कि सारा सब्जेक्ट कैसे कैसे आपको करना है। तो देखिए सब मिला के सात सब्जेक्ट हैं। अब मैं टिक लगाता जा रहा हूं कि आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट एग्जैक्टली करना चाहिए, है ना। तो आपको देखिए सबसे पहले तो एग्जैक्टली सबसे पहले आपको ईएसजी, जो ईएसजी सब्जेक्ट है वो आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो तो एग्जैक्टली क्या है, मैंडेटरी है, वो तो आपको एग्जैक्टली मैंडेटरी है, ईएसजी is mandatory. एक मिनट, ये स्लाइड आगे चला गया। जो ईएसजी सब्जेक्ट है that is mandatory, तो वो आपको करना ही पड़ेगा। Second is drafting, it is mandatory, ये आपको करना ही पड़ेगा। And the third is compliance management, audit and due diligence, ये आपको करना ही पड़ेगा। तो ये तीन सब्जेक्ट तो मैंडेटरी हैं। इसमें से मैंने आपको बोला है एग्जैक्टली ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, तो सब मिला के आपके कितने हो गए, चार हो गए एग्जैक्टली। सब मिला कितने हो गए, चार। मैं फिर से यहां पे लिख देता हूं। पहला सब्जेक्ट आपका हो गया ESG, second is drafting, third is CMDD and the fourth अगर आप सेलेक्ट करते हो तो it will be the IPR. तो ये चार सब्जेक्ट आपके ये हो गए। और इधर से अगर आप देखेंगे तो इधर से अगर आप देखेंगे तो पांचवा सब्जेक्ट आपका स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट है, ये मैंडेटरी है। And one two three four five six will be CRBI, जो आपका मैंडेटरी है वो आपको करना ही है। और सेवेंथ में मैंने आपको जो बोला है वो ये बोला है इसको करने के लिए, तो सेवेंथ ये है। तो सब मिला के सातों सब्जेक्ट का गाइडेंस मैंने आपको यहां पर दे दिया। एक बार मैं आपको रटवा देता हूं कि सातों सब्जेक्ट कौन कौन से हैं। ग्रुप वन में चार सब्जेक्ट, ग्रुप टी, ग्रुप टू में तीन सब्जेक्ट, तो सब मिला के कितने सब्जेक्ट हुए, सात सब्जेक्ट हुए, है ना। फिर से अगर आप ग्रुप वन में देखेंगे तो ईएसजी है, एग्जैक्टली ईएसजी है, ड्राफ्टिंग है, उसके बाद आपका सीएमडीडी है, इलेक्टिव में आपको मैंने बोला एग्जैक्टली आईपीआर लेने के लिए, तो चार सब्जेक्ट ये हो गया। ग्रुप टू से आप तीन सब्जेक्ट उठाएंगे, आपका पहला है strategic management and corporate finance, and the second is CRBI, and the third will be insolvency and bankruptcy. तो सब मिला के सात सब्जेक्ट है, ये सात सब्जेक्ट पर आपको फोकस करना है। अब बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर क्या प्रोफेशनल में दोनों ग्रुप एक साथ दिया जाए। अब मैं आपको बताता हूं, लगभग दो साल की ट्रेनिंग है आपकी, और मैं आपको बता दूं आप प्रोफेशनल में आ गए हो, ट्रेनिंग स्टार्ट कर दो। ट्रेनिंग इसलिए स्टार्ट कर दो, मेरी ट्रेनिंग, ट्रेनिंग लेने में हो सकता है थोड़ी बहुत, अ, मुश्किल आए, ट्रेनिंग मिलने में थोड़ी बहुत मुश्किल आए, पर ट्रेनिंग आपको स्टार्ट कर देना चाहिए। उसका कारण क्या है मैं बता रहा हूं आपको, आप जरा ध्यान से सुनना। दो साल का आपका ट्रेनिंग है, अब दो साल में अगर आप अटेम्प्ट गिनोगे ना तो चार बार जून दिसंबर जून दिसंबर चार बार लगभग आएगा। अगर आप एक ग्रुप भी देते हो ना ट्रेनिंग के साथ साथ, तो भी आपका मतलब अगर फिफ्टी परसेंट सक्सेस रेशियो भी रहता है तो चार बार में दो ग्रुप तो निकल ही जाएगा। अगर आपका फिफ्टी परसेंट भी सक्सेस रेशियो रहता है, बाकी मैं आपको बता दूं प्रोफेशनल में उतना ज-, बच्चों को परेशानी नहीं होती है। यहाँ सक्सेस रेशियो, आ, ज्यादातर बच्चों का जिनका एग्जीक्यूटिव, आ, कहते हैं ना आराम से निकला है, मतलब मेहनत से निकला है, उनको नॉलेज है, तो अगर प्रोफेशनल में वो फोकस रहते हैं तो पास हो जाते हैं।
तो मैं आपको पहले ये समझाना चाह रहा हूं कि आप दोनों ग्रुप स्टार्ट करना चाहो दोनों ग्रुप कर लो, एक ग्रुप स्टार्ट करना चाहो एक ग्रुप कर लो, लेकिन ट्रेनिंग आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए। ये मेरा खुद का एडवाइस है, मानना ना मानना आपके ऊपर है। उसके कारण मैं बता ही दिया, दो साल का ट्रेनिंग है भाई। आप सोचो प्रोफेशनल पास कर भी जाओगे, अगर प्रोफेशनल के बाद ट्रेनिंग करते हो तो दो साल का गैप रह जाएगा मेंबरशिप नंबर आने में, और वो बहुत बड़ा दुखद रहेगा आपके लिए। तो मेरा तो भाई एडवाइस यही है कि आप ट्रेनिंग अभी स्टार्ट कर दीजिए। आ, दो साल का लगभग ट्रेनिंग है। दो साल में अगर आप देखोगे तो CS Professional का चार बार आपका जून दिसंबर जून दिसंबर करके एग्जाम हो जाएगा। अगर 50 परसेंट सक्सेस रेशियो भी रहा तो आराम से आपका ट्रेनिंग खत्म होते होते तक प्रोफेशनल खत्म हो जाएगा, है ना। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर अगर हम ट्रेनिंग करेंगे तो हम क्लासेस कैसे लेंगे। प्रोफेशनल में कोई बच्चा फेस टू फेस क्लास नहीं लेता, क्योंकि प्रोफेशनल में जितने भी सब्जेक्ट्स आपने देखा सब लॉ है। आप देखो ना इधर ईएसजी लॉ ही है, ड्राफ्टिंग लॉ ही है, सीएमडीडी लॉ ही है, आईपीआर लॉ ही है, इधर से strategic management and corporate finance law ही है, सीआर लॉ ही है, insolvency and bankruptcy law in practice ही है। तो सातों के सातों सब्जेक्ट लॉ है। बच्चा मतलब प्रोफेशनल में वो ऑनलाइन क्लासेस लेता है, जैसे हम लोग भी ऑनलाइन क्लासेस ही देते हैं। अच्छा, मैंने एक बात तो आपको बताना भूल ही गया, वो मैं बताता हूँ आपको अच्छा लगेगा सुन के। प्रोफेशनल के अंदर, प्रोफेशनल के अंदर एग्जैक्टली मैं दो सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ। प्रोफेशनल के अंदर बेसिकली मैं कितने सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ? दो सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ। एक तो मैं पढ़ाता हूँ ड्राफ्टिंग, ग्रुप वन में मैं पढ़ाता हूँ ड्राफ्टिंग, क्योंकि बहुत सारे बच्चों में क्यूरियोसिटी होती है कि सर आप कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। एंड ग्रुप टू में मैं पढ़ाता हूँ सीआरवीआई। मैं दो सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ। मैं फिर से बोल दे रहा हूं और खुलेआम बोल रहा हूं, कोई छिपाने वाली बात नहीं है। मैं दो ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूं। ग्रुप वन में मैं ड्राफ्टिंग पढ़ाता हूं एंड ग्रुप सेकंड के अंदर मैं सीआर पढ़ाता हूं। और आपको मालूम है क्योंकि सारे सब्जेक्ट मैं पढ़ाने के लिए, मैं companysecretary हूं, पढ़ाने के लिए तो मैं सारे सब्जेक्ट पढ़ा सकता हूं, पर सारे सब्जेक्ट पढ़ाना पॉसिबल नहीं है। आप देखो एग्जीक्यूटिव के अंदर भी पढ़ाता हूं, प्रोफेशनल के अंदर भी पढ़ाता हूं, तो अगर आप देखोगे तो लगभग बारह सब्जेक्ट हो जाते हैं। अब बारह सब्जेक्ट एक ही टीचर कैसे पढ़ाएगा? और बारह सब्जेक्ट अगर एक टीचर पढ़ा रहा है तो कहीं ना कहीं आ, फोकस उसका बिगड़ेगा, कहीं ना कहीं वो कमी करेगा, क्योंकि बारह सब्जेक्ट पढ़ाने का मतलब होता है छह दिन, मतलब छह सब्जेक्ट एक दिन में और छह सब्जेक्ट एक दिन में, ये पॉसिबल ही नहीं है। अगर मैं दो दो घंटे की क्लास देता हूं तो बारह घंटे एक दिन में तो मैं पढ़ा नहीं सकता। तो आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं कि जो आपको वादा कर दें कि प्रोफेशनल के सारे सब्जेक्ट मैं ही पढ़ाता हूं, एग्जीक्यूटिव में भी आप जाके देखोगे तो वही टीचर सारा सब्जेक्ट में अपना नाम लिखे हुआ होगा, सारा सब्जेक्ट वो पढ़ा रहा होगा। पढ़ाने वाले लोग पढ़ा रहे होंगे, मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है। पर मुझे जो लगता है, चूंकि एक बच्चा मुझे कल ही आके बोल रहा था कि सर एक जगह मैं गया, वहां पे एक ही टीचर बारह सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, एग्जीक्यूटिव के भी सारे लॉ वही पढ़ा रहा है, प्रोफेशनल के अंदर सातों लॉ वही पढ़ा रहा है, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। मतलब मुझे तो इम्पॉसिबल लगता है। बाकी अगर आ, कोई ऐसा है जो एक दिन में बारह घंटा फिर अगले दिन भी बारह घंटा पढ़ा रहा है तो वो आप देख लो, काफ़ी सोच समझ के आपको क्लासेस लेना है। तो एक तो सबसे पहले फेस टू फेस क्लास कोई बच्चा प्रोफेशनल में लेता नहीं है, वो ट्रेनिंग में लग जाता है या सेल्फ स्टडी करता है। दूसरा ऑनलाइन क्लासेस लेता है। ऑनलाइन क्लासेस में मैंने आपको बता दिया मैं दो ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ क्योंकि वही मेरे से हो भी पाएगा और उसमें कम से कम मैं आपके साथ जस्टिस कर पाऊंगा, न्याय कर पाऊंगा, है ना। मैं सारे सब्जेक्ट अपने नाम पे उठा लूँ, आपका एडमिशन ले लूँ और बाद में मैं क्लासेस ऑफ करूं, बंक करूं और मैं बोल दूं ये चैप्टर नहीं हो पाएगा मेरे से, ये चैप्टर नहीं हो पाएगा, आ, आ, ये जो एग्जैक्टली आपका इलेक्टिव में जो आईबीसी है, तुम ये ग्रुप टू के अंदर जो है पचास मार्क्स का या चालीस मार्क्स का इंसॉल्वेंसी, उसी के साथ तुम मर्ज करके पढ़ लो। तो ये सब बेकार की बातें हैं। अगर सारा सब्जेक्ट एक ही है तो फिर अलग अलग सब्जेक्ट का नाम क्यों है? कहीं ना कहीं हर सब्जेक्ट का थोड़ा बहुत इंटेंसिटी तो अलग होता होगा ना, है ना। तो देखिए किसी भी सब्जेक्ट का पहले से नॉलेज होना कंफर्ट देता है, लेकिन अगर अलग सब्जेक्ट बनाया गया तो कुछ नई चीजें तो होंगी ना उसके अंदर। अगर अगर टीचर आपसे फीस ले रहे हैं तो उसको अलग से दो घंटे का टाइम देना चाहिए। तो देखो ये पॉसिबल मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं बारह सब्जेक्ट पढ़ाऊँ, तो इसलिए मैं प्रोफेशनल में दो ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, दम से पढ़ाता हूँ, ड्राफ्टिंग पढ़ाता हूँ एग्जैक्टली एंड सीआर पढ़ाता हूँ, है ना। सीआर की रिकॉर्डिंग मैं स्टार्ट करने वाला हूं, उसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हो गई है। मैं आपको पहले ही खुल के बोल दे रहा हूं, अप्रैल से मेरी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी और अप्रैल से मैं पढ़ाना भी स्टार्ट करूंगा, क्योंकि आपका ऐसे भी अटेम्प्ट जो है वो दिसंबर में होने वाला है। तो दिसंबर में जो अटेम्प्ट होगा तो दिसंबर तक अभी टाइम है। तो मैं अभी ड्राफ्टिंग का अपना रिकॉर्डिंग खत्म कर रहा हूं, ड्राफ्टिंग का रिकॉर्डिंग मेरा लगभग खत्म हो चुका है एंड फिर I will start the recording for C R V I. और सी आर मैं कितने साल से पढ़ा रहा हूं, तो सी आर वी आई की रिकॉर्डिंग मैं अप्रैल से स्टार्ट करूंगा, उसकी प्री बुकिंग हो चुकी है। मैं आपको बता देता हूं कहां पे एग्जैक्टली आपको क्लासेस मिलेंगी। C S N K J C S classes app, कहीं पे आप लिखना चाहें तो लिख लें, C S N K J C S classes app, C S N K J C S classes app को आप डाउनलोड कीजिए। वहां पे प्रोडक्ट्स में जब जाएंगे तो एक ड्राफ्टिंग की क्लास हमारी अभी चल रही है, उस पर लोग खरीद भी रहे हैं 999, मतलब इनऑगुरल प्राइस 999 में हम ड्राफ्टिंग क्लास दे रहे हैं। सीआर की क्लास भी हम स्टार्ट करेंगे, जब हम स्टार्ट करेंगे तो it will be priced around 999 only, उसके बाद धीरे धीरे उसका प्राइस बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो आप प्री बुकिंग कर सकते हैं एंड प्री बुकिंग आपका C S N K J C S classes app पे, मतलब 10 दिन के अंदर आपको वहां पे प्रोडक्ट मिल जाएगा। एंड uh, मैं आपको श्योर करना चाहता हूं कि जो सब्जेक्ट मैंने उठाया उसका कोर्स मैंने आज तक कंप्लीट किया है। अगर मैंने ड्राफ्टिंग उठाया तो drafting is almost complete now and I will start then C R. C R मैं अप्रैल से रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूंगा। तो सी आर एंड ड्राफ्टिंग के लिए आपको सोचने की जरूरत नहीं है। बाकी और भी सब्जेक्ट के अलग अलग टीचर्स हैं मेरे यहाँ, वो पढ़ाते हैं, आप उनका डेमो क्लास लीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, नहीं अच्छा लगता है कोई बात नहीं, आप सेल्फ स्टडी कीजिए। लेकिन आ, मेरा मानना है थोड़ा ऐसे जगहों से थोड़ा थोड़ा सा बचने की जरूरत है, थोड़ा या थोड़ा कॉशियस रहने की जरूरत है कहीं आपके साथ फ्रॉड ना हो जाए कि मालूम चला एक ही टीचर सारा सब्जेक्ट पढ़ा रहा, बाद में मालूम चला सारा सब्जेक्ट मैसअप हो गया, मालूम चला क्लासेस ही बंद हो गई, एग्जीक्यूटिव ले रहा तो प्रोफेशनल छोड़ दे रहा है, प्रोफेशनल ले रहा तो एग्जीक्यूटिव छोड़ दे रहा है। ऐसा कुछ भी आपके साथ ना हो, मैं तो यही चाहूंगा, है ना। तो ये मैंने आपको बता दिया कि मैं दो सब्जेक्ट पढ़ाता हूं और C S N K J C S classes app पे आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा एंड इनॉग्रल ऑफर 999 ओनली में पूरा का पूरा बैच मिल रहा है। धीरे धीरे उस प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता चला जाएगा, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि C S N K J C S classes app जरूर डाउनलोड कर लीजिए, 10 दिन के अंदर आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा। खैर अब मैं आपको अब आगे का कुछ एग्जैक्टली बताना शुरू करता हूँ कि अब आगे क्या क्या है इस एग्जैक्टली।
अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि CS Professional में कौन-कौन सी ट्रेनिंग है हमारी। तो ट्रेनिंग के बारे में आपको बता देता हूँ कि ICSI ट्रेनिंग न्यू, न्यू जो न्यू ट्रेनिंग स्ट्रक्चर है वो क्या है CS Professional के अंदर। तो अगर आप देखेंगे तो CS Professional में कुछ इस तरीके से है। सबसे पहले CS Professional में आते ही आपको एक महीने का ईडीपी करना पड़ेगा। जैसे आपको मालूम होगा आपने ओडीओपी किया था, तो ओडीओपी एक दिन का था, वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम। तो ये आपका एग्जैक्टली कितने एक महीने का है। आजकल icsi मैंने सुना है कि 15 दिन का वो ऑनलाइन करवा रहे हैं, 15 दिन का फिजिकल करा रहे हैं, कहीं कहीं पूरे 30 दिन का फिजिकल करा रहे हैं। तो मोड थोड़ा अलग अलग हो सकता है, पर आप ये मान के चलो कि लगभग एक महीने का ईडीपी है। एक महीने का क्या एग्जैक्टली ईडीपी है। ये ईडीपी करना है, ये ईडीपी आपको करना है क्यों? ये ईडीपी आपको ट्रेनिंग स्टार्ट करने से पहले कर लेना है। मतलब icsi का जो ट्रेनिंग आप स्टार्ट करोगे, ट्रेनिंग का प्री रिक्विजिट है ईडीपी। अगर आपने ईडीपी कर लिया होगा तभी जाके आपका ट्रेनिंग स्टार्ट हो सकता है। इसलिए आप तुरंत ईडीपी स्टार्ट कर दो, ईडीपी अपना खत्म कर लीजिए, उसके बाद ट्रेनिंग के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। और ट्रेनिंग जो है वो आपको देखो 21 महीने की ट्रेनिंग है। कितने महीने की ट्रेनिंग एग्जैक्टली? 21 महीने की ट्रेनिंग है। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 21 महीने की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है। और ये जो 21 महीने की ट्रेनिंग है ये आप प्रोफेशनल करते करते भी कर सकते हैं और after passing the CS professional भी कर सकते हैं। पर मैंने आपको सजेस्ट किया है कि आपको क्या करना चाहिए, प्रोफेशनल करते करते उसको कंप्लीट कर लेना चाहिए। प्रोफेशनल करते करते आपको कंप्लीट कर लेना चाहिए, क्योंकि देखिए प्रोफेशनल में दो ग्रुप है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, दो ग्रुप है और दो ग्रुप है और दो साल का मतलब होता है जून दिसंबर जून दिसंबर मिला के चार बार। 50% सक्सेस रेशियो भी रखोगे ना तो भी प्रोफेशनल का ट्रेनिंग कंप्लीट करते करते, दो साल का ट्रेनिंग करते करते प्रोफेशनल के दोनों ग्रुप निकल जाएंगे आपके, है ना। तो ये है एग्जैक्टली। तो आपको ट्रेनिंग कर लेनी चाहिए। ट्रेनिंग करने के बाद आपका देखिए, जब आपने ईडीपी कर लिया और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी इक्कीस महीने की कर ली, तो आप अपने नाम के साथ ये लाइन जोड़ सकते हैं, ICSI सेक्रेटरियल एग्जीक्यूटिव डेजिग्नेशन मिल जाएगा आपको। मतलब बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि जब हम companysecretary कोर्स करते हैं, एक तो एग्जीक्यूटिव पास करने में ही सालों लग जाते हैं और एग्जीक्यूटिव पास करने के बाद भी कोई वैल्यू नहीं रहती, लेकिन ऐसा नहीं है। अब अगर आप cs executive पास हैं, ईडीपी कंप्लीट है, 21 महीने की ट्रेनिंग कंप्लीट है, तो आप अपने नाम के नीचे ये डेजिग्नेशन लिख सकते हैं, ICSI secretarial executive, ICSI secretarial executive, ये डेजिग्नेशन आप लिख सकते हैं। ये देखिए icsi सेक्रेटेरियल एग्जीक्यूटिव, ये आप लिख सकते हैं अपने नाम के नीचे, मतलब बोर्ड लगा सकते हैं, घर के सामने बोर्ड भी लगा सकते हैं आप, है ना। CS बनने के बाद बोर्ड लगाते हैं, नाम के नीचे companysecretary लिखते हैं। लेकिन आप एग्जीक्यूटिव, फिर मैं बोल रहा हूँ एग्जीक्यूटिव के दोनों ग्रुप पास है, ईडीपी कंप्लीट है, 21 महीने की ट्रेनिंग कंप्लीट है, तो आप ऐसा कर सकते हो। अब आइए, अब आगे, अब कौन सी ट्रेनिंग है, तो अब मैं आपको बताता हूं कौन सी ट्रेनिंग है। अब एग्जैक्टली जो है, जब आपका ईडीपी हो जाएगा, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग हो जाएगा और मालूम चला आपने प्रोफेशनल भी पास कर लिया, याद रखिएगा ये तीनों है, आपको इस बात को अच्छे से समझने की जरूरत है। यहाँ पे ये तीनों है, तीनों का मतलब एग्जैक्टली ईडीपी कंप्लीट है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कंप्लीट है, जो 21 महीने की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो कंप्लीट है, और आपने दोनों ग्रुप भी पास कर लिया है। तो इसका मतलब अब बस मेंबरशिप लेना बाकी है। तो आप जरा ध्यान से सुनिएगा, 30 दिन से लेके 60 दिन का है ना, एक होता है सीएलडीपी, ये फाइनल ट्रेनिंग है। ये क्या एग्जैक्टली फाइनल ट्रेनिंग है, और ये icsi रेजिडेंशियल करवाता है। रेजिडेंशियल का मतलब होता है, जैसे हो सकता है कि icsi आपको मुंबई बुला ले, हो सकता है अहमदाबाद बुला ले, ये रेजिडेंशियल होता है। रेजिडेंशियल का मतलब आपको वहां जाना पड़ेगा। और ये मिनिमम 30 डेज मैक्सिमम 60 डेज का होता है सीएलडीपी। आ, मैंने अपने जमाने में किया था एमएसओपी, और आपको मालूम है मैं best MSOP and award winner भी हूँ icsi का। तो अब एमएसओपी खत्म हो गया, क्या हो चुका है, सीएलडीपी हो चुका है, जिसको बोलते हैं कॉर्पोरेट लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम। ये आपको करना पड़ेगा। तो मैं आपको फिर से बता देता हूं कि किस तरीके से सब कुछ चल रहा है। देखो, ये फाइनल ट्रेनिंग जो आपका होना है वो होना है EDP complete, practical training complete जो आपकी 21 महीने की है, आपने प्रोफेशनल का सारा ग्रुप भी पास कर लिया है ना। इसके बाद you are eligible for CLDP, और जब सीएलडीपी हो गया तो समझिए अब आप companysecretary बन गए। देखिए इसके बाद का जो स्टेप आ रहा है वो यही आ रहा है, ये देखिए इसके बाद का जो स्टेप आ रहा है वो यही आ रहा है। ये देखिए अप्लाई फॉर icsi मेंबरशिप। अब आप icsi के मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप बन गए एग्जैक्टली companysecretary. जब आप icsi आपको मेंबरशिप नंबर अलॉट कर देगा, you will become a qualified companysecretary. तो ये पूरा का पूरा कहानी इस तरीके से चल रहा है। ये बात आपको समझ में आई कि प्रोफेशनल में कौन-कौन सी ट्रेनिंग है, कैसे कैसे ट्रेनिंग है, ये सब समझ में आ गया आपको। तो ये ट्रेनिंग स्ट्रक्चर को लेके कहानी थी जो मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से आपका ट्रेनिंग चलेगा। अच्छा हाँ, एक बात और, बच्चे पूछते हैं कि ट्रेनिंग कब स्टार्ट करना चाहिए, तो मैंने आपको बता दिया प्रोफेशनल में पहुंचिए, ईडीपी कंप्लीट कीजिए, ट्रेनिंग स्टार्ट कीजिए। क्योंकि आप ट्रेनिंग स्टार्ट करेंगे, फिर से मैं बोल रहा हूं, बच्चे प्रोफेशनल में face to face class generally लेते नहीं है, उनका बेस बना हुआ होता है, वो ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं और वो आराम से ऑनलाइन क्लासेस के साथ रात में क्लासेस लेते हैं ऑनलाइन और दिन भर ट्रेनिंग करते हैं। ट्रेनिंग से भी नॉलेज मिलता है, वो भी प्रोफेशनल के एग्जाम में काम आता है, आप ये भी समझ लो, है ना। तो इसलिए दो साल की ट्रेनिंग है लगभग आपकी, और दो साल की ट्रेनिंग में चार बार अटेम्प्ट आएगा, जून दिसंबर जून दिसंबर। तो मेरा मानना है फिफ्टी परसेंट सक्सेस रेशियो भी रहेगा ना, तो भी आपका दो ग्रुप चार अटेम्प्ट में तो निकल ही जाएगा, और साथ साथ ट्रेनिंग भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी, जल्दी से आप companysecretary बन जाएंगे, है कि नहीं। तो इसलिए आपको ट्रेनिंग अब स्टार्ट कर देना चाहिए, जल्दी से ईडीपी कीजिए, ईडीपी के बाद ट्रेनिंग स्टार्ट कीजिए। और ट्रेनिंग मिलने में अगर कोई थोड़ी सी भी दिक्कत होती है तो आप icsi के वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे ट्रेनिंग को लेके भी वहाँ मदद मिलती है। icsi के चैप्टर्स हैं, आप मुझे भी ईमेल कर सकते हो अपना रिज्यूमे, मुझे भी, मेरी भी जहाँ जहाँ जानकारी होगी मैं वहाँ वहाँ आपका रिज्यूमे फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है जी। तो ये था एग्जैक्टली, uh, CS Professional को लेके मेरा guidance class, and I hope कि ये क्लास आपको बहुत अच्छा लगा होगा। बाकी मैंने अपनी क्लासेस के बारे में बता दिया, प्रोफेशनल में हम ऑनलाइन क्लासेस देते हैं एंड मैं पढ़ाता हूँ ड्राफ्टिंग ग्रुप वन में, एंड ग्रुप टू में मैं पढ़ाता हूँ सीआरबीआई। सीआरबीआई की रिकॉर्डिंग मैं अप्रैल से स्टार्ट करने वाला हूँ, तो थोड़ा वेट कर लीजिएगा, बीच में ईडीपी कर लीजिएगा, उसके बाद डेली क्लासेस चलेंगे। अच्छा एक बात और बताना भूल गया, हमारा प्रोफेशनल का एक एक्सक्लूसिव चैनल है CS NKJ प्रोफेशनल करके एक है, मतलब एक अगर आप, आ, सर्च करते हैं, एक बार मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ, जो CS Professional का हमारा एक्सक्लूसिव क्लास है।
एक्सक्लूसिव यूट्यूब चैनल है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है CS professional free class daily. ये देखिए यहाँ पे, ये मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये चैनल का नाम है, ये देखिए ये चैनल का नाम है CS professional free class daily by team NKJ। आपको प्रोफेशनल में हम फ्री क्लास भी देते हैं। ये जो सीआर की जब रिकॉर्डिंग मैं करूंगा तो मैं डेली फ्री क्लास, जब मैं लाइव रहूंगा तो it will be totally free. आप फ्री, अगर आप चाहें कि 999 का भी खर्च नहीं करना चाहते हैं तो भी हम आपको प्रोफेशनल में पहुंच गए, हेल्प करेंगे आपको। आप फ्री क्लासेस भी ले सकते हैं। मतलब अगर हमारे टाइम पे, जिस टाइम पे मैं लाइव होऊंगा उस टाइम पे अगर आप मेरे, अ, यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब किया होगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर उसी टाइम आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर वो छूट गया, मान लीजिए अगर आप लाइव क्लास नहीं ले पाए, तो आप हमारे CS NKJ CS CLASSES app पर जाइए और वहां से, अ, अ, 999 is a very nominal amount, वहां से आप गूगल ड्राइव क्लासेस ले सकते हैं। और जितना भी रिकॉर्डिंग मैं करूंगा वो सारा का सारा आपके गूगल ड्राइव पर जाएगा, जो चौबीसों घंटे आपके लिए अवेलेबल होगा। आप आराम से क्लासेस ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्री क्लासेस भी हैं और अगर फ्री क्लासेस छूट जाती हैं तो 999 के अंदर आप हमारे ऐप पे CS NKJ CS CLASSES app पे क्लास ले भी सकते हैं, है ना। तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रोफेशनल में हम आपके साथ हैं, आपका पूरा का पूरा हेल्प करेंगे, ठीक है जी। तो फाइनली, आ, मुझे ऐसा लगता है कि ये CS Professional Guidance Class आपको बहुत अच्छा लगा होगा and, and you will surely, uh, follow my, uh, जो एडवाइस है, जितने भी एडवाइस मैंने दिया आप उसको जरूर फॉलो करेंगे। एंड, uh, जल्दी जल्दी मैं बोल दे रहा हूँ, CS Professional daily class, daily free classes by team NKJ, इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। CS NKJ CS CLASSES app को डाउनलोड कर लीजिए। और अप्रैल से मैं सीआर की रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूंगा, ड्राफ्टिंग की रिकॉर्डिंग ऑलरेडी चल रही है, तो आपको कहीं कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो चलिए, wishing all the best for your CS Professional journey. आपका CS Professional बहुत अच्छा रहे। Thank you.